नमस्कार दोस्तों, इमेंटर्स में आपका सौगत है और इस वीडियो में हम इमेंटर्स के बारे में ही जानेंगे सबसे पहले मेरा परिचे, मेरा नाम बरुन कुमार मंडल है 2012 मैंने बिटक किया है के इसी दौराड से उसके बाद मैंने डेड़ साल सौटफिर इंजिनेर के लूप में काम किया है फिर मुझे लगा कि मुझे टीचिंग में इंटरेस्ट है क्यों ना एमटेक कर लूँ इसलिए मेरे इजिल से गेट के एक्जाम के लिए कोचिंग ली परन्तु मेरे माक्स एतने अच्छे नहीं आए कि मुझे आईटीज और अपर आईटीज मिल पाते चलिए मैंने एक साल और त्यारी करने की सोची और उसी बीच मैंने सीजिल का एक्जाम दिया और वहीं से मेरी सीजिल की जन्नी स्टार्ट हुई सबसे पहला एक्जाम मेरा सीजिल 2015 था जिसने मुझे टीए सिबिरिटी मिला परन्तु मैंने जॉइन नहीं करा रीजन यह है कि जौब के साथ पढ़ाई करना डिफिकल्ट आस था इससे मेरी पढ़ाई की एफसेंसी कम हो जाती तो मैंने सोचा क्यों ना मैं एक साथ और त्यारी करूँ और सीजिल 2016 में मुझे ASO मिल गया CSS में और अभी मैं इसी पढ़ाई नहीं छोड़ी और सीजिल 2017, सीजिल 2018 मैंने दिये क्यों दिये उसकी पीछी का रीजन ही है मैं कई सारे ग्रूप से मैं एक्टिव हूँ Facebook, Telegram, WhatsApp ठीक है तो वो मेरे ग्रूप से उसमें मेरे साथ दोस्त लोग है और मेरे साथ के बहुत सारे मेंबर्स है ठीक है तो उनके साथ बने रहने के लिए Up to the mark रहने के लिए मुझे पढ़ाई करने पढ़ती है तो उसी पढ़ाई करने के लिए मैंने सीजल 2,17 और 18 दिया ताकि मुझे पेपर का पैटर्न भी पता चलता रहा है सीजल 2,17 मैंने दिया परन्तु मैंने टेर 3 छोड़ दिया क्योंकि सीट वेस्ट करना मुझे पसंद नहीं है क्योंकि सीजल 2,18 दिया है और अभी मेंस तक मेरे 5,30 मार्स है सीजल 2,18 के बारे में एक खास बात अभी कई लोगों ने अपने मार्स नहीं देखे होंगे क्योंकि सिर्फ एक दिन के लिए जो लिंक है वो शेयर हुआ हर जगा पे ठीक है टरड़ स्कें कपके में ही थी उसी लिंक पार أي ट्रींट टर्स्टीवों ने उसको निकाल दिया तो लोगों ने अपने मार्स देख लिए कि टो मुझे रगता है कि यहां टरटेस्टिंग फेज पर था लिंक तो वो टेस्ट कर रहे थे ठीक है और जब ऑफिशल लिंक अनॉंस होग अजिसी की दौरा तो उसमें मार्स में कुछ चेंजिस देखने को मिल सकते हैं क्यों मिल सकते हैं उसके पीचे का मेरा मेरा रिजन यह करता है तो दूरा के शिफ तो उसमें जो इंग्लिश के मार्स थे उसमें बहुत ही जीब ٹाईप से मार्स इंकीरीज हुए हैं जैसे अगर किसी के 193 मार्क्स थे तो इसके 205 हुए है और वही मेरे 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 खुद के 157 मार्क्स थे और मेरे 176 हुए देखिए यहां कितने मार्क्स बढ़े हैं यहां पर 12 मार्क्स बढ़े हैं और यहां कितने बढ़े हैं यहां 19 मार्क्स बढ़े हैं अब बताईए कि यहां पर ज्यादा मार् खुसान होगा क्योंकि कम बढ़े और मैं या कम मांक्स लेका है फिर भी ज्यादा बढ़ गया तो ऐसा नहीं होना चाहिए इसके कम से कम 19 मांक्स तो बढ़ने ही चाहिए थे कम से कम 19 ऐसा लॉजिक कहता है और फॉर्मूला जितना मैंने समझा है नौर्मारेशन को फॉर्मूल मेरा एक दोस्त है आदित्य ठीक है जो कि हमारा इमेंटर्स का ही एक मेंबर है ठीक है तो आदित्य के मांक्स आए थे मैंक्स में 183 मांक्स कितनी अच्छ मांक्स है परन्तु नौर्मारेशन के बाद उसके 182 हो गया क्या हो गया और वहां हो गया लेवंद वालों के अच्छ ने थिया बलकि इससे 183 से ज्यादा मांक्स वाल इतने लोग नहीं हो सकते है ठीक है मैंक्स में नीज कुछ ना कुछ तो गडबड़ी है ऐसा लगता है अब आगे देखते हैं क्या होता है तो आई होग कि SSC आपिशल लिंक अनॉंस करें और उसमें मांक्स सही तरह सबके increase हो या decrease हो ठीक है तो अभी देखते हैं क्या होता है जो अफिशल लिंक अनॉंस होगा वह तो बात की बाते हैं अब आगे बढ़ते हैं अब मेरा चैनल था एक बंडल मैक्स बलके अभी भी है है आप लोगों ने देखा होगा तो उसमें सबसे ज्यादा जो वीडियोस वाच हुई है वह सेपीटे के वीडियोस हैना और उसके लावा मैंने previous years paper के solution दिये हैं और mostly मैंने basic के थुरू दिया है क्यों basic मुझे बहुत पसंद है और इसकी पीच्छी का दूसर इसन यह भी था कि YouTube में बहुत सारे टीचर से जो कि shortcut पढ़ाते हैं जब लोग महां shortcut सीख ही रहे हैं तो क्यों ना मैं basic apply करूं कि मुझे पर जितना भी टाइम मिलता है job के लावा मैं कोजिश करता हूँ कि लोग को basic आ जाए है क्यों जो हमारा लास्ट सीरीज है इस चैनल पर मंडल मैस चैनल पर वो है CGL 2018 का जो कि अभी भी प्रोसेस में है और मेरे कोशिश है कि में इसमें basic के साथ आपको shortcut भी धूँ उम्मीद करता हूँ कि आपको वो सीरीज पसंदारी होगी और यह मेरा last मैस का PY Q सीरीज हो सकता है last ठी ठीक है क्यों क्योंकि देखे दुबहर 15 से में CGL में लगा हूँ तो पास साल से मैंने अपनी पूरी कोईश करे कि आपकी help कर सकूं प्रूब वीडियो और आपके डावट सॉल्व करके चाहे वो Facebook हो चाहे टेलीग्राम हो चाहे WhatsApp हो अब कुछ वक्त मुझे खुद को भी दे और Maths के लिए भी अच्छे सार है Maths, English, Reasoning, Current Affairs और Descriptive अभी ये पांच चीज़ों वहाँ पर होने वाली है आगे देखते हैं क्या हो क्या का होने होगा उसमें ठीक है तो एक NoTalk रख लेजिए लिए कि जो मेरा मंटलमैस चैनल है उसमें कोई भी वीडियो डिलीट नहीं होगी पुरानी वीडो असको आप कभी भी देख सकते हैं कश perpet Awak औके अब नया channel क्यों खूला गया पूराने channel पर काम glowing करा ठीक है इंमर्टर क्यों मेंजन में क्यों ढाल नीज़े वीडियो इसके पीछे। रीजन है जैसे मामनलों के हम कोई पेड़ लगाए इस पौदर लगाए हमने या पौदर लगाए ठीक है वो पॉधा जब पेड बन जाए पूरा बड़ासा पेड बन जाए तो वो आपको ज्यादा खुशी देता है तो क्योंकि इसमें आपकी मैनत लगे होती है ठीक है वैसे ही मैंने सोचा कि एक नया चनल बनाते हैं उसमें सब को अपने मैनत करेंगे सब अपने इंपूट देंगे और अगर वो चैनल हमारा ग्रोव कर जाए ठीक है ग्रोव कर जा तो इस जो खुशी है वो उस वक्त मिलेगी वो उसका बयान नहीं कर सकते हैं इसलिए हमने नया चैनल क्रिएट किया है कि ओके इस चैनल में सभी इंडिपेंडेंट है लेकिन हम एज़ टीम काम करें इंडिपेंडेंट क्यों कोई मैस के वीडियो बना रहा है को इंगलीश के बना रहा है कोई रेजनिंग के बना रहा है कोई करेंट आफियर्स और कोई डिस्क्रिप्टिव और जो लोग बना रहे हैं सब जो link है हम भी online link है एक दूसरे से और जितने ही mentors है सब अपने subjects में काफी अच्छे हैं और videos voluntarily बना रहे हैं जैसा कि मैं अब तक मंडल मैस में बनाती हुए आया हूँ ठीक है और हमारा motivation का की कह है जो हमारा motivation है वह आपका support है आपका जितना support मिलेगा हमें उतना videos बनाने का मन करेगा और हम अच्छे content ग्लिवर करने के कोशिश करेंगे है अब देखते हैं mentors कौन कौन है इस channel के mentors है maths के लिए पुषपेंदर सर इंग्लिश के लिए सत्यवली सर रिजनिंग के लिए सौरप सर करेंट अफेर्ज के लिए इतिका मैं डिस्क्रिप्टिव के लिए प्रिशा मैं और एक standby mentor है आदित्य मैं आदित्य का नाम पहले भी ले चुका हूँ जब मैंने 11th के shift की बात अच्छी है आधिसर के basics बहुत यह अच्छे हैं और अभी 11-12 के बच्चों को भी पढ़ा रहे हैं अपने शहर में है ना तो अभी वहाँ पर लगे हुए साथ में यह descriptive के तयारी भी कर रहे हैं ओके और यह इनका last attempt है CGL का वरना यह overage हो जाएंगे 2019 में इसलिए दो मेने descriptive क पीछे लेगे हुए अच्छे तयारी करना चाहते हैं इसलिए भी standby पा रहे हैं ठीक है अब जो other members है वो है वरुन, पृति, इसमृति, मनेशगर जो हम दूसरी members है हम बस थोड़ा बहुत help कर लेते हैं इन mentors का ठीक है जैसके मैं वीडियो बना के आपकी help कर रहा हूँ है ना अब हमारा शेडूल क्या है वीडियो का शेडूल देखिए है सबसे पहले current affairs आठ बजे अपलोड हो रहा है ठीक है डेली अपलोड होगा इतने का मैं अपलोड करेगी और current affairs जो स्टार्ट होने वाला है आई होप चार नॉम्बर से स्टार्ट होगा ठीक है इतने का मैं ने से ही काया कि चार नॉम्बर स्टार्ट होगा जो इंग्लिश की वीडियोस है सब्तवली सर वीडियोस अपलोड कर ही रहे है ठीक है अब इनकी टाइमिंग में फिक्स हो गई है वो है 10 अम ठीक है यह छे दिन वीडियो लेके आएंगे और इनकी दो सीरीज होंगी जो फर्स स बेंदर सर उनकी वीडियो आएगी आठ होजे रात को और तीन दिन वीडियो आएगी मंगलवार गुरुवार शनिवार ठीक है और अभी यह कर रहे हैं CGL 2018 मेंस की वीडियोस ठीक यह खतम होने के बाद यह NTPC के वीडियोस करेंगे मैंने एक PDF आपको प्रोवाइड कर रख उसके बाद आते हैं Reasoning, Reasoning के लिए सौरब सर्फ और उनके वीडियोस आएगे रात के आठ हजे और वो दो दिन आएगे बुद्वार और स्वकुलवार फिर आता Descriptive आप सभी को पता है कि 29 December को Descriptive के पेपर है तो उसी Descriptive के लिए Trisha मैं हम बनाएंगी वीडियोस और अप्रॉक्स 20 वीडियोस आएंगे दिसम्बर तक और जो वीडियोस अप्लोड होने का टाइम है वो 10 बज़े है और वीडियो कभे भी अप्लोड हो सकती है अभी कोई टाइमिंग डेट फिक्स नहीं है ठीक है कोई डेट फिक्स नहीं सॉरी कि संडे को होगा मंडियो इसका में हम कहने सकते पर आएगी रात के 10 बज़े ठीक है और अप्रॉक्स 20 वीडियो अब अब जो एक यह चीज है मौक यह वसे ट्राइल है क्योंकि मैंने आपसे का था मैं अब खुद पर टाइम दूंगा परन्तु मुझसे कुछ लोगों निगा कि वो चाहते हैं कि मौक कोई अटाइम्ट करे और उसको मैं इस कैसे करना चाहिए यह भी एक मेंन फैक्टर है थीक है तो उस वीडियोज को बनाने के लिए मैं बनानी कोईजच करने हूं और थोड़ा अलक टैप की वीडियो है मीज अभी तक किसी नगे कोईज़े नहीं कि मौक की वीडियोають मेरी कोईच रहेगा कि जो माक मैं के 180 के आसपास तक मेरे मार्ग आ सकते हैं 120 भी आ सकते हैं और 180 सकते हैं डेपेंड करता है कि मुझे कितने कॉश्चिन आते हैं ठीक है कि में भूंगा आप उन मोंक को देखिये गाṣmokkot Attempt है वह वाले वीडियो में आपसे कहाँगा आप देख दी सकते हैं नहीं भी आपकी मरजी कि मुख अटेंट करने के बाद मेरे जिमाहं में क्या चल रहा किया बता में ना बूल मुख दर्शक की बाती आप भी देखती रहोगे तो उससे आपका टाइम बेस्ट होगा तो मुझे नहीं पता तो इस वीडियो का आप देख भी सकते हैं और नहीं भी देख सकते हैं अब एक बात देखिए कि कैसा लग रहा है पर जो मॉक अनलाइज है उसको आप जरूर किये गए क्योंकि यह बहुत में फेक्टर है ठीक है मुझे से क्वेगे जो मुझे से क्वे नहीं हुए ठीक है not attempted या रॉंग क्वेट है और टाइम टेकिंग क्वेश्ट्र ठीक है तो कुछ चीजे हम माओ अनलाइज में करेंगे कि इसमें हमारा कितना टाइम लग रहा है क तो मॉक अनलाइस के पाद ये देखेंगे हैं, तो जो टाइमिंग होगे हमारी वह रात के साड़ेनों बजी होगी और हफ्ते में एक मॉक करूँगा अभी, वन वीक, सरी, वन वीक में वन मॉक, ठीक है, तो जो अटैंड करूँगा, या तो संडे को करूँगा, या मंदे को क इनके वीडियो की टाइमिंग है, आट बजे, दस बजे सुभे, पर रात के आट बजे, रात के आट बजे, और रात के दस बजे, ठीक है, तो ये टाइमिंग है, और ये एक्स्टा वीडियो है, मॉक की, ठीक है, ओके, अब आते हैं, वीडियो तो बन गए, आपने वीडिय देख लिया पर आप चाहिए कि हमसे interact भी करें तो हमसे interact कैसे कर सकते हैं वो है टीन social media के दूप वो है Facebook, Telegram और WhatsApp Facebook का हमने एक page बना रख़ा है तो आप page को join कर सकते हैं ठीक है Telegram channel भी है Telegram group भी है आप उनको भी जोइन कर सकते हैं और WhatsApp group को भी join कर सकते हैं ठीक है WhatsApp अभी बनाया नहीं है और आइधिंग हम आज बना देंगे ठीक है टुड़े हम WhatsApp बना देंगे तो उसको लिंक है डिस्कृप्शन में आपको मिल जाएगा जितने भी लिंक है Facebook पेज का टेलिग्राम चैनल और गुरूप का और WhatsApp गुरूप का आपको उसका लिंक डिस्कृप्शन में मिल जाएगा आप गुरूप तो जोइन कर लेंगे पर जो गुरूप होता है वो कैसे चलता है वो चलता है मेंबर्स से तो आप भी गुरूप के मेंबर्स से गहलाएंगे है ना तो जो मेंबर्स है उनको भी अपनी भागिदारी करने पड़ेगी पार्टिसपेशन ठीक है मिस अगर कोई कोशन डाल रहा है वे अपने डावट पूछ रहा है कोशन डालके तो आप दे सकते हैं वेट ना करें कि एड्मीनी सॉलुशन देगा एड्मीन तो दूसरे काम भी कर रहा है वेडियो भी बना रहा है ठीक है आपकी डावट भी सॉल कर रहा है तो उसके लिए खुद का टाइम बहुत ही कम बचता है तो आप एक दूसरे की हल्प करेंगे तो उससे भी बहुत फायदा है कभी कुछ कोशन ऐसे होते है कि आग से करना चाहिए और कैसे करना चाहिए ठीक है आप समझ गए कि आप गुरुप तो जन करेंगे पर यह नहीं कि आप वेट करेंगे हम एड्मिन सॉलूशन देगा एड्मिन ने करेगा आपको एक दूसरे की हल्प करनी है इस बात कर दहन लखिएगा आप तभी हल्प आगे बढ आने है पेपर में जोब आपको लेनी है दूसरे को जॉब लेगे क्या आप सोचो कि दूसरे को जॉब लग गई तो हमें भी जॉब लग गई सब नहीं सोचते है ठीक है तो अगर को दूसरा कोशन पूछ रहा है तो आप भी कोशन पूछिए आप भी आगे बढ़िए ठीक